स्वागत है आपका आज की वीडियो के अंदर। और दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Xiaomi के आने वाले नए स्मार्टफोन्स के बारे में, जिनका नाम है Redmi Note 11 Series। यहाँ पर हमको तीन स्मार्टफोन लॉन्च होते हुए दिख सकते हैं, जिनका नाम Redmi Note 11, 11 Pro और 11 Pro Plus हो सकता है। तो इनके हम स्पेसिफिकेशंस की बात करेंगे, किस डेट को लॉन्च होने वाले हैं और एक्सपेक्टेड प्राइस क्या होने वाली है। तो इस चीज़ के ऊपर हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। आप वीडियो को पूरा देखिए ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन जरूर दबाएगा और चैनल के ऊपर नए सब्सक्राइब बटन दबा के हमारे साथ जुड़ जाइएगा। हम वीडियो को शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की और सबसे पहले हमारे पास आता है Redmi Note 11 Series का सबसे छोटा मेंबर, जो कि है Redmi Note 11 5G। तो दोस्तों ये फोन जो है हमको मिलने वाला है MediaTek Dimensity 810 के चिपसेट के साथ, जहां पर हमको फोर जीबी रैम one twenty eight GB की स्टोरेज जो है वो बेस वेरिएंट में देखने को मिलने वाली है। इसी के साथ आपको बताऊं तो इसका जो डिस्प्ले है वो हमको एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है या फिर एमोलेड भी हो सकता है, लेकिन most of the chances LCD के हैं, जहां पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज की आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिलने वाली है। इसके बाद आपको आगे चलते हुए बताऊं तो कैमरा है, वहां पे हमको क्वाड रियर कैमरा देखने को मिलने वाला है, जहां 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर होगा और 8 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल के बाकी कैमरा सेंसर्स हो सकते हैं और कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं दोस्तों, तो वो आगे हम देखने को मिलने वाले हैं। तो आपको बता दूं कि फ्रंट कैमरा जो है हमको 16 मेगापिक्सल्स का मिलेगा, तो आप काफी अच्छी वीडियोस और फोटोज वगैरह क्लिक कर पाएंगे इसके कैमरा से। जहां पर रियर के अंदर आप 4K तक की वीडियोस बना पाएंगे, वहीं पर आप लोगों को फ्रंट के अंदर 1080p तक की वीडियोस आप शूट कर पाएंगे विद 30 FPS। अब आगे चलते हुए आपको बताऊं तो बैटरी जो है वो हमको मिलने वाली है 5000 एम एच की, तो काफी अच्छा बैटरी बैकअप मिलेगा दोस्तों, और 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलने वाली है, तो आप बहुत जल्दी भी इसको चार्ज कर पाएंगे। फिर आगे आते हैं हम इसके बाद एक और जबरदस्त फीचर के बारे में, हमारा प्यारा 3.5 mm जैक। तो ये जो है हमको इस फोन के अंदर देखने को मिलने वाला है, वैसे तो पूरी सीरीज में मिलेगा। आखिरकार दोस्तों ये फोन जो फीचर है धीरे धीरे गायब होता हुआ दिख रहा है, इसलिए हम लोग इसको प्यारा 3.5 mm जैक कहते हैं। तो अब ये फीचर जो है हमको इस फोन में देखने को मिलने वाला है। अब आगे चलते हुए मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि इस फोन की जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो हमको देखने को मिल सकती है स्टार्ट होती हुई 14,000 रुपीज से। तो ऐसे तो र्यूमर्स है दोस्तों, वैसे तो सारी स्पेसिफिकेशन से र्यूमर्स है, लेकिन ये सच होती हुई हमको देखने को मिल सकती है। अब इस सीरीज के अगले फोन की तरफ हम आ जाते हैं, जिसका नाम है Redmi Note 11 Pro। तो दोस्तों ये फोन जो है हमको देखने को मिलने वाला है MediaTek Dimensity 920 के चिपसेट के साथ। उसी के साथ हमको इसमें देखने को मिलने वाली है सिक्स जीबी की रैम, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज बेस वेरिएंट के अंदर। वहीं पर आगे चलते हुए बताऊं तो हमको इसके अंदर ट्रिपल रियर कैमरा मिलेगा, जहां पर 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर होगा और उसी के साथ 8 प्लस 2 मेगापिक्सल के बाकी कैमरा सेंसर्स हो सकते हैं। और आगे चलते हुए आपको बताऊं तो इसके अंदर आप लोग रिकॉर्ड कर पाएंगे 4K के अंदर, जहां पर 30 FPS तक की आपको फ्रेम रेट देखने को मिल जाएगी वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए। फिर आपको सेल्फी कैमरा जो है वो 16 मेगापिक्सल का यहां भी देखने को मिल जाएगा, उसके अंदर आप 1080p तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे विद 30 FPS। अब आ जाते हैं इसकी बैटरी की तरफ, जहां पर आपको 5000 mAh की बैटरी तो मिलती है, लेकिन 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल सकती है। तो काफ़ी जल्दी आप इसको चार्ज कर पाएंगे और जल्दी चार्ज कर पाएंगे और काफ़ी अच्छा इसको यूज़ भी कर पाएंगे। अब बात करते हैं एक और फीचर की, यानी वही फीचर 3.5 mm जैक, तो ये यहाँ भी हमको देखने को मिलने वाला है। तो काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों अगर ये गायब ना होए तो इन मिड रेंज वाले फ़ोनों के अंदर से। अब आखिरी चीज मैं आपको बता दूं दोस्तों, तो इसके अंदर हमको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जहां 120 हर्ट्ज की स्क्रीन रिफ्रेश रेट होगी। तो काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा एक बजट फोन के अंदर, जहां पर आप लोग यूज कर पाएंगे, बहुत अच्छी वीडियोस देख पाएंगे, गेमिंग कर पाएंगे, काफी अच्छा प्रोसेसर भी है। और इसकी प्राइस जो है दोस्तों एक्सपेक्टेड 17,000 के अराउंड से स्टार्ट होती हुई हमको देखने को मिल सकती है। अब आ जाते हैं दोस्तों इस लिस्ट के आखिरी स्मार्टफोन की तरफ, जिसका नाम है Redmi Note 11 Pro Plus या फिर Pro Max। Pro Max के चांसेस ज्यादा देखने को मिल रहे हैं या कि Pro Plus भी आ सकता है दोस्तों, तो जो भी आए हम लोगों को पता लग जाएगा। लेकिन आपको बता दूं यहाँ पे हमको देखने को मिलने वाला है MediaTek Dimensity 1200 का चिपसेट, जिसके साथ आपको मिलने वाली है एट जीबी की रैम, वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज बेस वेरिएंट के अंदर। और आगे चलते हुए बताऊं तो इसकी स्क्रीन जो है आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज की स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। अब कैमरे की बात करें तो ट्रिपल रियर कैमरा है, जहाँ पे वन जीरो एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर है, बाकी कैमरा जो है वो आपको एट प्लस टू मेगापिक्सल के देखने को मिल सकते हैं। फिर आ जाते हैं इसके सेल्फी कैमरा की तरफ, जहां पे आपको 32 मेगापिक्सल का मिल जाता है, यानी कि पिछले दो वेरिएंट से ऊपर वाला वेरिएंट है, ऑब्वियसली कुछ तो अच्छा हमको देखने को मिलने वाला है। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो आपको रियर कैमरा जो है वो 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग दे देते हैं विद 30 FPS, और वहीं पे जो सेल्फी कैमरा है वो वन जीरो एट जीरो पी की रिकॉर्डिंग दे देगा ऑन 30 FPS। तो काफी अच्छी आप वीडियोस और फोटोज इससे क्लिक कर पाएंगे। फिर आ जाते हैं इसकी बैटरी की तरफ, जहां पे आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी ऑफर करता हुआ दिख जाएगा। और दोस्तों चार्जिंग जो है इसकी 120 वॉट की है, तो यानी आप चार्जिंग टाइम तो भूल ही जाइए, काफी जल्दी आप इसको चार्ज कर पाएंगे, तो आपको काफी टाइम इसमें बचने वाला है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके वही स्पेशल फीचर यानी 3.5 mm जैक, वो यहाँ भी हमको देखने को मिलने वाला है, यानी पूरी सीरीज के अंदर ये जो फीचर है वो देखने को मिलने वाला है। तो अच्छी बात है, इसको गायब नहीं किया गया जैसा कि बाकी स्मार्टफोन्स के अंदर हो रहा था। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस की, तो ये अराउंड हमको लॉन्च होता हुआ दिख सकता है 21,000 से 24,000 के बीच के अंदर। तो उसका बेस मॉडल जो है यानी कि eight G B plus one twenty eight G B इसके अंदर आ जाएगा, और बाकी के जो वेरिएंट्स है आगे हमको देखने को मिल सकते हैं। अब हमने बात कर ही ली है दोस्तों सारी स्पेसिफिकेशंस की, Launch date के बारे में बताऊंगा और आपको मैंने बता दिया एक्सपेक्टेड प्राइस हर डिवाइस की। तो अब देखते हैं दोस्तों कि इसके बारे में क्या चीज और बता सकता हूं आप लोगों को। तो ये जो स्पेसिफिकेशंस और एक्सपेक्टेड प्राइस थी ये सब जो है लीक से आती है दोस्तों। तो ऑब्वियसली आप लोग समझते ही होंगे कोई फोन वगैरह उसकी स्पेसिफिकेशंस हमको कैसे पता लगती है, या तो लीक या फिर Official announcement. तो अब तक तो leaks आ रहे थे और डिजाइन्स वगैरह जो है वो ऑफिशियली आ चुकी है। तो ये फोन जो है वो हमको लॉन्च होते हुए दिख सकते हैं, दिखने ही वाले हैं दोस्तों अक्टूबर 28, 2021 को, तो यानी इसी महीने की 28 तारीख को। लेकिन अभी के लिए चाइना के अंदर लॉन्च होंगे, इंडिया लॉन्च जो है वो हमको शायद तक नेक्स्ट मंथ देखने को मिल जाए। तो काफी जबरदस्त होने वाला है, अगर इस प्राइस रेंज के अंदर आते हैं तो बहुत जबरदस्त धमाल ये मचाने वाले हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि ये फोन जो है आपको कैसे लगे।
हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को कैसे लगे ये फ़ोन, किस तरीके के आपको इनके स्पेसिफिकेशंस लगे हैं, जिस प्राइस के ऊपर ये आ रहे हैं। और वीडियो को पसंद आई तो लाइक बटन ज़रूर दबाइएगा दोस्तों। चैनल के ऊपर नए सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, नीचे लाल वाला बटन आ रहा है, और हमारे साथ जुड़ जाइए, बेल आइकन दबा के ऑल पे सेट कर लीजिएगा। हम आपसे कल फिर मिलेंगे फिर कोई नई इन्फॉर्मेशन के साथ। बाय।